हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि कैसे किसी भी नोड को सर्कुलर लिंक लिस्ट में एंड में कैसे ऐड करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, अगर एंड में मुझे ऐड करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मुझे एंड फाइंड आउट करना पड़ेगा और न्यू नोड को जैसे ही मैं एंड में पॉइंट आउट करूँगा तो यहाँ पर देखिए एक नई नोड ऐड हुई जिसको मैं नेम दे रहा हूँ जेड। अब ये 400 को पॉइंट आउट करा के ना कर, किसको पॉइंट आउट करेगा, ये जेड को पॉइंट आउट करेगा, मतलब इसको पॉइंट आउट करेगा। ये 400 यहाँ से हटना हट जाना चाहिए एंड में, ठीक है, यहाँ पर आ जाना चाहिए 1000। और जेड का जो पॉइंटर था, जो अभी तक किसी को पॉइंट आउट नहीं करा था, वो किसको पॉइंट आउट करेगा, स्टार्टिंग वैल्यू को पॉइंट आउट करने लग जाएगा, मतलब ए को पॉइंट आउट करने लग जाएगा। ये स्टेप हमें करना है, ठीक है। तो किस तरह से करेंगे देखिए, सबसे पहले यहाँ से कनेक्शन हटा दे रहा हूँ और यहाँ पर जो प्रीवियस वैल्यू थी वही रख दे रहा हूँ, ठीक है। 400 थी, 400 रख देंगे। सबसे पहले आखिरी नोड में पहुंचना होगा, मेन टास्क क्या है इसमें, आखिरी नोड पर पहुंचना। तो हमें पता है कि हमारा जो हेड होगा किसकी वैल्यू शो करके रहेगा, 400 की। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर वाइल, सबसे पहले एक टेम्परेरी वेरिएबल ले लेता हूँ, तो यहाँ पर लूँगा temp is equal to head. अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, वाइल जब तक हमारे टेम्प के रेफरेंस की वैल्यू नॉट इक्वल टू हो जाए हेड के, जब तक ये हेड के बराबर नहीं होती तब तक मैं क्या करूँगा, टेम्प के वैल्यू को इंक्रीज करता रहूँगा, temp is equal to temp dot reference. अब यहाँ पर क्या होगा, ये आगे बढ़ते हुए चले जाएगा और टेम्प यहाँ पहुँच जाएगा। अब हमारा टेम्प यहाँ पहुँच चुका है, ठीक है। कैसे पहुँचेगा वो इससे पहले बता चुका हूँ मैं आपको जब आगे स्टार्टिंग में ऐड कर रहा था। टेम्प यहाँ पहुँच गया। अब मुझे सबसे पहला चेंजेस क्या करना है, सबसे पहला चेंजेस मुझे ये करना है, टेम्प के जो रेफरेंस है उसको पॉइंट आउट कराना है न्यू नोड में। और उससे पहले भी मैं ये क्या करा सकता हूँ कि जो जेड का एड्रेस है, जेड का जो रेफरेंस है वो किसको पॉइंट करे, हेड को पॉइंट आउट करे। दोनों में से कोई भी टास्क पहले करा सकते हैं आप, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ देखिए, जो न्यू नोड है, जेड को मैंने न्यू नोड माना है, न्यू नोड का जो रेफरेंस है वो मैं कर दे रहा हूँ किसके बराबर, हेड के बराबर। और सेकंड मैं क्या करूँगा यहाँ पर जो टेम्प है उसका जो रेफरेंस है उसको मैं कर दूंगा किसके बराबर, न्यू नोड के बराबर। बस इतना सही कोड करना है आपको। अब हम बात कर लेते हैं कि अगर मिडिल में ऐड करना है तो कैसे ऐड करेंगे, ठीक है। इंसर्शन एट एंड, अब हम देखते हैं इंसर्शन एट मिडिल। तो यहाँ पर देखिए हमारा एक हेड होगा जो कि इसको पॉइंट आउट करेगा, अब स्टार्टिंग वैल्यू को पॉइंट आउट करेगा, मतलब 400 को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। मैं यहाँ पर जनरल केस मान के चल रहा हूँ कि हम लोग मिडिल में ऐड कर रहे हैं, मतलब यहाँ पर कहीं पर ऐड कर रहे हैं सी और टी के बीच में किसी भी नोड को, ठीक है। सबसे पहले एक न्यू नोड लूँगा जिसमें वैल्यू होगी जेड। अभी किसी को पॉइंट आउट नहीं करा, इसका नेम दिया मैंने न्यू नोड। अब मुझे क्या क्या करना पड़ेगा, अगर मैं इसको यहाँ ऐड करता हूँ, ठीक है, कोई भी स्पेसिफिक लोकेशन हमें देता है सी, सी, ठीक है, तो सी को कैसे फाइंड आउट करेंगे, सिंपल सा कोड है। हमें क्या करना है देखिए, सबसे पहले एक टेम्परेरी वेरिएबल ले लूँगा जो कि किसको पॉइंट आउट करेगा, हेड को पॉइंट आउट करेगा, मतलब स्टार्टिंग की वैल्यू को पॉइंट आउट करेगा। फिर मैं एक सिंपल सा एक वाइल का लूप ले लूँगा जो कि कब तक चलेगा, जब तक टेम्प के का डाटा इक्वल टू ना हो जाए वैल्यू के। अब ये वैल्यू क्या है, वैल्यू जो यूज़र देगा, ठीक है, यूज़र की वैल्यू उस पर, ठीक है। तब तक मैं क्या करूँगा, टेम्प की वैल्यू को इंक्रीज करता हूँ, temp is equal to temp dot reference, ठीक है। पहले टेम्प किसको पॉइंट आउट करेगा, हेड को पॉइंट आउट करेगा, यहाँ पॉइंट आउट करेगा। तो यहाँ पर डाटा इक्वल टू नहीं है क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ कि यूज़र ने सी वैल्यू दी है, है नहीं है, तो यहाँ पर टेम्प की वैल्यू इसको पॉइंट आउट करने लगेगा। फिर कंडीशन चेक होगी, देखिए कंडीशन चेक होगी B, B is equal to not equal to C, नहीं है ऐसा, तो सी में पॉइंट आउट करेगा। C is is equal to C is not equal to C, तो यहाँ पर क्या कंडीशन हो गई, फॉल्स। फॉल्स हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। अब मुझे क्या करना है, सबसे पहले चेंजेस ये करना है कि जेड का जो नेक्स्ट है वो क्या कर, किसको पॉइंट आउट करे, मतलब जो न्यू नोड है उसका जो रेफरेंस है वो चेंज हो जाए, वो किसके बराबर हो जाएगा, टेम्प के रेफरेंस के। टेम्प का रेफरेंस क्या है, 500, और जेड किसको पॉइंट आउट करना चाहिए, 500 को पॉइंट आउट करना चाहिए, तभी ये इसके बीच में आएगा। तो यहाँ पर क्या कर दूंगा मैं, टेम्प का रेफरेंस जो कि वैल्यू देगा मुझे 500। 500 मैं कहाँ सेव करा रहा हूँ, न्यू नोड के रेफरेंस में, मतलब यहाँ पर ये 500 आ जाएगा इसमें, मतलब आपका यहाँ से ये भी इसको पॉइंट आउट कर रहा है ऐसे, ठीक है। अब मुझे सेकंड चीज़ क्या करनी है, यहाँ से ये कनेक्शन हटाना है, मतलब ये 500 की जगह क्या आना चाहिए, यहाँ पर किसको पॉइंट आउट करना है, जेड को, जेड की जो कि 1000 लोकेशन है, मतलब यहाँ से इसको पॉइंट आउट करना चाहिए। तो वही चीज़ करवा रहा हूँ यहाँ पर से, क्या करूँगा, टेम्प का जो रेफरेंस होगा अब उसके डाटा को चेंज कर देंगे, उसकी वैल्यू को चेंज कर देंगे, कितना कर देंगे, 1000 कर देंगे, जो कि है न्यू नोड की वैल्यू। इतना ही काम करना है आपको और ये आपका मिडिल में ऐड हो जाएगा, ठीक हो गया। तो यहाँ पर देखिए इससे पहले वाली वीडियो मैंने क्या किया था, यहाँ पर स्टार्टिंग में ऐड किया था, प्रिंट करवाया था, ठीक है, और यहाँ पर मैंने आपको चला के दिखाया था कोड। अब हम क्या करेंगे, एंड में ऐड करेंगे। तो, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले एक फंक्शन बना लेंगे, इसको लिखूंगा मैं ऐड अंडरस्कोर एंड, ठीक है। ये दो वैल्यू ले लेगा आपकी, एक सेल्फ ले लेगा और दूसरा ले लेगा डाटा। और यहाँ पर इसको एंड में ऐड करना है। सबसे पहले न्यू अंडरस्कोर नोड को क्रिएट करूँगा मैं, जो कि आपके बराबर होगी नोड डॉट डाटा के, नोड डाटा, ठीक है। और यहाँ पर क्या करा रहा हूँ, सबसे पहले ये चेक करा रहा हूँ कि, कि हमारी जो Linkedlist है कहीं एम्प्टी तो नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इस अगर एम्प्टी होती है तो उस केस में क्या करूँगा, जो एंड में नोड क्रिएट हो रही है उसी को पहली नोड बना दूंगा, ठीक है। पहली नोड किस तरह से बनाते हैं, देखिए सबसे पहले सेल्फ डॉट हेड ये हो जाएगा न्यू नोड के बराबर, और आपका जो न्यू नोड का रेफरेंस है वो क्या हो जाएगा, वो खुद को ही पॉइंट आउट करेगा, क्योंकि जो अगर सिंगल नोड होती है तो वो क्या करता है, खुद को ही पॉइंट आउट करता है, तो न्यू नोड के बराबर हो जाएगा। अगर ऐसा नहीं होता है, ठीक है, तो मतलब और भी हमारी नोड्स हैं हमारे पास एग्जिस्ट करती हैं, तो मुझे सबसे पहले आखिरी नोड में जाना पड़ेगा। तो temp is equal to self dot head ले लिया मैंने, ये इससे क्या होगा, हमारा आखिरी नोड में मैं चले जाऊँगा। तो यहाँ पर देखिए टेम्प का जो रेफरेंस है जब तक वो इक्वल टू नहीं होता है किसके, हेड के, ठीक है। इससे क्या हो जाएगा, हमारा आखिरी नोड में हम पहुंच जाएंगे, ठीक है। अब ये देखिए ये कोड क्यों लिखा है, ये पहले ही कल की वाली वीडियो में बता चुका हूँ मैं। तो आपको क्या करना है, लाइन बाय लाइन वीडियो को देखना है, ठीक है। चाहे आप कोड आता हो, आपने खुद से कोड लिख लिया हो, फिर भी एक और बार, ठीक है। तो temp is equal to temp dot reference, ठीक है। तो टेम्प की वैल्यू को इंक्रीज करते हुए चल रहे हैं और जब टेम्प की वैल्यू आखिरी में पहुंच जाएगी तो क्या करेंगे, टेम्प के जो रेफरेंस है उसको अपडेट कर देंगे। किसके बराबर कर देंगे, न्यू नोड के बराबर कर देंगे। क्योंकि देखिए यहाँ पर मान लीजिए आपकी लिंक लिस्ट पहले से ही आपको प्रोवाइड की गई थी, ठीक है, आपने नई नोड यहाँ पर ऐड करी, ठीक है, न्यू नोड ऐड करी, तो जो आखिरी नोड थी इससे पहले वो यहाँ पर से क्या करेगी, इसमें पॉइंट आउट करेगी। तो यहाँ से हम पहचान लेंगे कि आपका क्या है, ये आखिरी नोड है हमारी। फिर इसको ये लिंक हटा के क्या करना है, इसको यहाँ पॉइंट आउट करवाना है, ठीक है। और ये जो लिंक होगा नई नोड का लिंक, ये यहाँ पर ऐड होगा। तो वही करवा रहे हैं। देखिए टेम्प का रेफरेंस किसके बराबर होगा, न्यू नोड के बराबर होगा, और न्यू नोड का जो रेफरेंस होगा, ठीक है, क्योंकि जो न्यू नोड ऐड हुई है आखिरी में, उसका जो रेफरेंस है वो किसके बराबर होगा, हेड के बराबर होगा। तो यहाँ पर सेल्फ डॉट हेड। तो यहाँ पर देखिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले ऑब्जेक्ट में कॉल करा लेंगे ऐड एंड को, और यहाँ ऐड एंड है ना कि एंडिंग। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, ऐड कर दे रहे हैं एंड में, और यहाँ पर मैं 588 ये वैल्यू ऐड कर रहा हूँ, इसको रन करता हूँ तो आप देखिए 588 एंड में ऐड हो गया है, ठीक है। अगर हमारे पास सिर्फ एक ही नोड रहती है, देखिए तब के केस में क्या होगा, देखिए तब के केस में भी 50 के बाद 58 ऐड हो गया। अगर एक भी नोड नहीं रहती है तो उस केस में देखिए क्या होगा, तब हमारा फिफ्टी फाइव एटी एट हमारा आ गया आंसर। तो इस तरीके से आप लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी सर्कुलर लिंक लिस्ट में एंड में वैल्यू को ऐड करा सकते हैं।
यहाँ पर मैं छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, हमारा एक दूसरा चैनल भी है CS Geeks 2.0, जहाँ पर हम आपके गेट के रिलेटेड सब्जेक्ट जो सी एस सी में पूछे जाते हैं वो वहाँ पर कवर करते हैं। तो अगर आपको सी एस सी के सब्जेक्ट्स पढ़ने में इंटरेस्ट है, जैसे डाटा स्ट्रक्चर हो गया, एल्गोरिदम हो गया, सी हो गया, डाटाबेस हो गया, ठीक है, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, वहाँ पर डिटेल में हम लोग वहाँ पर पढ़ा रहे हैं। और साथ ही साथ हम लोग आपके वहाँ पर गेट के क्वेश्चन भी सॉल्व करवा रहे हैं आपको, ताकि आपको और डिटेल में अच्छे से आपकी तैयारी हो सके और इंटरव्यू के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर हो सकें। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर आपको आई बटन पे भी फ्लैश हो रहा होगा, उस पर जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.